Hello and welcome to another episode of Speaking Mind. This is the continuation of our series titled 100 Years and Counting, The Tyranny of Victimhood. ये तीसरा पार्ट है हमारी सीरीज़ का। अगर आपने हमारे पिछले दोनों एपिसोड यानी पार्ट वन पार्ट टू नहीं देखा है तो मेरा मशवरा है कि एक बार उसको देख लें। लिंक हमने यहाँ भी दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन में भी है। अब तक हमने rise of Zionism, Balfour Declaration और mandate by the League of Nations तक की बात मुकम्मल कर ली है, यानी 1930 की दहाई तक। इससे पहले कि हम आगे की बात करें, मैं चंद बातें साइक्स पीको एग्रीमेंट के बारे में करना चाहूँगा जो पिछले एपिसोड में रह गई थी। जैसा कि आप जानते हैं कि Sykes Picot agreement was a secret agreement, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि आखिर ये मंज़र-ए-आम पे आया कैसे। बात दरअसल यह है कि इस मीटिंग में तीन लोग शामिल थे, मतलब तीन तीन ममालिक शामिल थे, बरतानिया, फ्रांस एंड रशिया। लेकिन बोल्शेविक रिवोल्यूशन 1917 में जो आया था, जिसको क्या आम तौर पे कम्युनिस्ट रिवोल्यूशन कहते हैं, उसकी वजह से Russia backed out of this deal. तो दरअसल Sykes Picot agreement was a tripartite agreement बरतानिया, फ्रांस और रशिया के बीच में। भला बोल्शेविक रेवोल्यूशन का, जिन्होंने रेवोल्यूशन के फ़ौरन बाद ग़ालिबन 1918 में उन्होंने वो सारे एग्रीमेंट जो ज़ार ने साइन किए थे, इंटरनेशनल ट्रीटीज़ एंड एग्रीमेंट, उन, उनको उन्होंने डी सी डी क्लासीफाई कर दिया, जिसकी वजह से साइक्स पीको एग्रीमेंट भी मंज़र-ए-आम पे आया। इसके मंज़र-ए-आम पे आते ही बरतानिया और फ्रांस के तोते उड़ गए और शरीफ हुसैन जो शरीफ ऑफ मक्का थे, जो अब तक बरतानिया और फ्रांस के हामी थे दौलत उस्मानिया के ख़िलाफ़ बगावत में, वो भी काफ़ी नाराज़ हुए। इस इनकी, इनकी नाराज़गी को देखते हुए बरतानिया ने फ़ौरन अपना एक एलची रवाना किया शरीफ हुसैन को समझाने के लिए, और बहरहाल शरीफ हुसैन ज़ुबानी यकीन दहानी से बात मान गए और फ्रांस और बरतानिया ने सुकून का सांस लिया। आ, अगर शरीफ हुसैन चाहते तो उनसे अलग भी हो सकते थे। दूसरी तरफ हुकूमत उस्मानिया को इस एग्रीमेंट के अफशा होने की ख़बर लगी तो उन्होंने शरीफ हुसैन से राब्ता कायम किया और उनको बावर कराया कि अब बरतानिया फ़्रांस में भरोसा नहीं किया जा सकता है और अगर आप चाहें तो हम मिलके बैठ के बात कर सकते हैं। बहरहाल ऐसा हुआ नहीं, न होना था और नहीं हुआ। उन्नीस सौ इकतीस में शरीफ हुसैन का इंतकाल हो गया और अरब रिवोल्ट की बागडोर उनके दोनों बेटे यानी अब्दुल्ला और फैसल के हाथों में आ गई।
यहाँ पे ये वाज़ेह करना ज़रूरी है कि हुसैन जो अब्दुल्ला के बेटे थे, उन्होंने ट्रांस जॉर्डन में अपनी हुकूमत कायम की और फ़ैसल ने सीरिया में पहले जिसको कि फ़्रांस ने सपोर्ट नहीं किया बल्कि गिरा दिया, अब बाद में फ़ैसल ने फिर इराक़ में अपनी हुकूमत कायम की। With Nazis in power in Germany, local Jewish community को काफ़ी मुसीबत का सामना करना पड़ा और उनकी डिस्क्रिमिनेटरी एंड एक्सक्लूजनरी पॉलिसीज़ की वजह से they were forced to migrate to other countries. But at the same time UK and USA ने अपने जेविश माइग्रेंट को लेने पे पाबंदी लगाई या उसके नंबर्स कम किए। दर इसकी वजह से जर्मनी के जूस के लिए फ़लस्तीन ही एक जगह बची जहाँ वो ईज़िली माइग्रेट कर सकते थे। और इसीलिए एक तखमीने के मुताबिक तकरीबन साठ हज़ार यहूदी माइग्रेंट उस दौरान नाइनटीन थर्टीज़ में फ़लस्तीन पहुँचे, जो कि अगर आपको याद होगा तो मैंने कहा था उन्नीस सत्रह या अट्ठारह में जो टोटल जेविश पॉपुलेशन फ़लस्तीन में अंठावन हज़ार थी और 1930 की दहाई में सिर्फ साठ हज़ार पहुँच चुके। इसका मतलब यह है कि वो सिर्फ और सिर्फ 1930 की दहाई में टोटल जेविश पॉपुलेशन से ज़्यादा लोग वहाँ पहुँच चुके थे, which changed the dynamics and the demand for the Zionist movement later in that uh, decade. दिन ब दिन बढ़ते हुए एहतजाज, हड़ताल एंड प्रोसेशन की वजह से बरतानिया को अपनी पॉलिसी फ़लस्तीन के बारे में चेंज करने या उस पर दोबारा गौर फ़िक्र करने करने पे मजबूर मजबूर हुआ और इसके लिए उन्होंने बहुत सारे white papers and commission issue किए। जैसे मिसाल के तौर पे हेवर्ड कमीशन 1920 में, चर्चिल वाइट पेपर इन 1922 में, Shaw Commission in 1929 and the Hope Simpson Report in 1930. The Passfield White Paper in 1930, the Peel Commission in 1937 and the Woodhead Commission in 1938. ताहम इन तमाम white paper and commissions and advice का फ़लस्तीनियों को कोई फ़ायदा नहीं हुआ, ख़ास तौर पे as far as their political rights and their entity is concerned. जो रिकमेंडेशंस भी फ़लस्तीन से लंदन जाती, वहाँ वो रिकमेंडेशंस ज़ायनिस्ट के दबाव या उनकी क्रिटिसिज्म की नज़र हो जाती। ब्रिटिश ने फ़लस्तीनियों को डिवाइड और मुनक़सिम रखने के लिए हमेशा डिवाइड रूल पॉलिसी का इस्तेमाल किया और उसको इस्तेमाल करने के लिए उन्होंने कई हरबे इस्तेमाल किए। एक हरबा ये था कि जो वहाँ की मुक़्तदर और जो रिस्पेक्टेड फैमिलीज़ थी, जो लीडिंग फैमिलीज़ थी, उनके बीच में इंटरनल तज़ाद पैदा करना था। दूसरा, रवायती इदारों के पैरेलल एक नया इदारा खड़ा करना था और तीस और तीसरा कि वहाँ की पॉपुलेशन को, अरब पॉपुलेशन को एक सिंपली रिलीजियस कम्युनिटी रिगार्ड करना था। मैं मिसाल के तौर पर पेश करना, आपको पेश करना चाहूँगा आपके सामने। एक था कि बरतानिया ने मुफ्ती आज़म यरूशलेम का एक अहदा क्रिएट किया, जो कि पहले इससे इससे पहले या ये कोई अहदा नहीं था। वहाँ पे इससे पहले चार मुफ्ती हुआ करते थे, जैसे कि हनफी, मालिकी, शाफ़ी और हम्बली के लिए। लेकिन उन्होंने एक नया अहदा क्रिएट किया। So just give a divide within the religious community और मुस्लिम कम्युनिटी के मामलात को देखने के लिए सुप्रीम मुस्लिम काउंसिल बनाई। इसमें हाजी अल ब्रिटिश ने हाजी अमीन अल हुसैनी को एक ग्रांड मुफ्ती बनाया ताकि एक पैरेलल लीडरशिप स्ट्रक्चर खड़ा किया जा सके और नेशनलिस्ट अरब एग्जीक्यूटिव या उनके लीडरशिप में दरार पैदा किया जा सके। इसके अलावा ये ये तस्दीक भी हो गई कि मुसलमानों में या Muslims are only a religious community on the contrary Zionist और Jews are political religious और सोशल कम्युनिटी तो ये इन, इनके पीछे मकसद ये था, ये साबित किया जा सके, जो उन्होंने बाल्फर डिक्लेरेशन में किया था, कि there are Jews and non Jews so they are not Arabs they are not come particular community यहाँ पे इन्होंने साबित करने की कोशिश की कि what non Jews are only a religious community and they don't have any political social rights ये सारी तदबीरें इसलिए थी कि फ़लस्तीनियों को पॉलिटिकल राइट से डिनाई किया जाए और उनकी political and social religious leadership में डिवीज़न पैदा किया सके। और on the other hand Zionist movement को को सपोर्ट करके और स्ट्रॉन्ग और उनको लीगलाइज किया जाए। 1930 के मिडिल तक British policy of divide and rule बहुत तक कारामद और कामयाब थी। लेकिन उन्नीस छत्तीस में पूरे फ़लस्तीन में छः महीने के हड़ताल ने British administrator Arab leaders and Zionist को भी अचंभा कर दिया। इस मुल्क हड़ताल को ख़त्म करने या उसको मैनेज करने के लिए कमेटी बनाई गई, जिसका नाम था अरब हायर कमेटी ए और इत्तफाक ही कहिए या सितम ज़रीफ़ी कहिए कि ये ए को ब्रिटिशर्स ने एक नुमाइंदा तंजीम मानने से इनकार कर दिया। लेकिन यही ऐसी काम आई कि इस हड़ताल को ख़त्म करने में on the advice of Arab rulers और यहाँ मैं वाज़ा करता चलूँ कि ये वही अरब रूलर्स थे जो ब्रिटिशर्स सपोर्ट के बिना की वजह से पावर में थे और उनके उनके सपोर्ट के बिना दे वर नथिंग सो ये दूसरी हमाकत थी, बल्कि रादर तीसरी हमाकत थी जो मैंने तज़किरा किया था कि there list of हमाकत by the Arab leaders and rulers this was the number three इस हड़ताल का जो उन्नीस छत्तीस की मुल्क गिर हड़ताल थी, उसका एक मायूस कुन नतीजा ये निकला पीस पील कमीशन के थ्रू। पील कमीशन ने ये रिकमेंड किया कि फ़लस्तीन को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया जाए। सत्रह परसेंट ऑफ़ the land ज़मीन है, वो यहूदी आबादी या उसके मुल्क के लिए दिया जाए, बाकी अरबों के लिए होगा। बहरहाल ये ये फ़ैसला या ये डिसीज़न रिकमेंडेशंस फ़लस्तीनियों की मर्ज़ी और मंशा के बग़ैर लिया गया था, जो फ़लस्तीनियों को कबूल नहीं हुआ। पील कमीशन के रिकमेंडेशन के ख़िलाफ़ फ़लस्तीनियों ने, ने मुसल्लह बगावत शुरू कर दी अक्टूबर उन्नीस सैंतीस के आसपास। जवाब में बरतानवी हुकूमत और इंतज़ामिया ने इसको रिप्रेसिव तरीक़े से इसको दबाने का फ़ैसला किया। इसके लिए तकरीबन एक लाख फ़ौजी उन्होंने फ़लस्तीन में तैनात की, जो तकरीबन हर चार फ़लस्तीनी मर्द पे एक के बराबर थे। बरतानिया ने पूरी ताकत से इस रिप्रेशन को दबाने में कामयाब कामयाब रहे और इस while doing it it is estimated that ten percent of Palestinian adult male either killed or were wounded और हमेशा के लिए गायब हो गए। कुछ लोगों का ख्याल ये है कि इस तहरीक का या इस बगावत का कुचल कुचल जाना ब्रिटिशर्स के हाथों ज़ायनिस्ट के लिए एक बड़ी मदद साबित हुई। यहाँ पे इस बात का तज़किरा करना ज़रूरी है कि फ़लस्तीनियों की बगावत को दबाने में जहाँ तक बरतानवी फ़ौज और उसके अहलकार शामिल थे, साथ में ज़ायनिस्ट तहरीक के बहुत सारे हथियारबंद ग्रुप जो उस ज़माने में फ़लस्तीन में एक्टिव थे, उन्होंने भी बरतानवी फ़ौज का साथ दिया। यहाँ पर याद रहे कि कई सारे ग्रुप ग्रुप यानी ज़ायनिस्ट दहशतगर्द ग्रुप फ़लस्तीनियों के ख़िलाफ़, ख़ास तौर पे विलेजर्स के ख़िलाफ़ एक्टिव थे और उनको हरासा करते थे। अगर आपको इसका डिटेल चाहिए तो आप एलान पेप की बुक पढ़ सकते हैं, जो इसमें उन्होंने बहुत डिटेल से इसको कलमबंद किया है। फ़लस्तीन में नुमाया दो, नुमाया तौर पे दो ग्रोह थे। एक वो जो पील कमीशन की रिकमेंडेशन के साथ खड़ा हुआ था, जिसमें ये Hussein, King Hussein of Jordan and his his followers. On the other hand, the Arab nationalists और Palestinian political activists जो इस पील कमीशन के बिल्कुल ख़िलाफ़ थे। आपसी नाराज़गी और चतकलिश ने कई सियासी लीडर्स और रहनुमाओं की जान ली और ये, ये नातलाफ़ी नुकसान फ़लस्तीनी कॉज को हुआ। इन मुजाहरों का असर उन्नीस सौ उनचालीस में बरतानिया सरकार की रिपोर्ट में जारी किया गया, जिसमें उन्होंने कोर्स करेक्शन की बात की और कोर्स करेक्शन इसलिए कि उनको अरब और उनके आसपास के मुल्कों से दोस्ती और उनका कॉन्फिडेंस जीतना था, जो कि बदलते हुए आलमी सियासी हालात के मुनासिब से उनको उनका सपोर्ट चाहिए था। और उन्होंने इसमें ख़ास तौर पर secretary of state for India ने फ़लस्तीन को एक पैन इस्लामिक इश्यू बताया और ये बावर कराया कि अगर इसको प्रॉपर हैंडल नहीं किया गया, इसके बुरे असरात इंडिया और उसके दूसरे ममालिक में भी पड़ेंगे। उन्नीस सौ उनचालीस में एक कॉन्फ्रेंस की नाकामी के बाद नेविल चैम्बरलिन की हुकूमत ने अरब और हिंदुस्तानी मुसलमानों के जज्बात को ठंडा करने के लिए एक वाइट पेपर जारी किया।
इस दस्तावेज़ में ब्रिटेन ने कई सारी रिकमेंडेशंस की, उसमें एक रिकमेंडेशन ये, दो रिकमेंडेशन ख़ास तौर पे काबिल ज़िक्र है। एक ये कि जेविश माइग्रेशन को Jewish migration to Palestine will be limited and Jews will not be allowed to buy and sell land freely. और दूसरी तरफ पाँच साल में फ़लस्तीनी रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट और दस साल में फ़लस्तीनियों को राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन दिया जाएगा। Again I will repeat, there are four recommendations worthwhile. One, the Jews will not be allowed to freely sell land, buy, sell and buy land in Palestine. Secondly, उनकी जेविश माइग्रेशन को फ़लस्तीन में लिमिट किया जाएगा। दूसरा, फ़लस्तीनियों को पाँच साल के अंदर रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट दिया जाएगा और दस साल के अंदर राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन दिया जाएगा। पिछले बीस साल का फ़लस्तीन का मुहासबा करें तो कई चंद चीज़ें जो हमारे सामने आती हैं उसमें कि पिछले 20 साल में फ़लस्तीनी सियासी तौर पे एक मुत्तहिद कौम नहीं बन सके और न ही कोई एक सियासी महाज बना सके। जैसे इंडिया में इंडियन नेशनल कांग्रेस, इजिप्ट में वफद पार्टी और आयरलैंड में सिन फिन। बिलअमूम फ़लस्तीनी सोसाइटी हायरार्किकल या दर्जाबंद कह सकते हैं, मुनक़सिम और रवायती मिजाज की हामिल थी। उस पर तुर्रा ये कि बरतानिया ने अपनी डिवाइड एंड रूल पॉलिसी को अब तक परफेक्ट कर लिया था इंडिया एंड आयरलैंड में और उसका बखूबी इस्तेमाल किया उन्होंने फ़लस्तीनी सोसाइटी को और उनकी ख़ास तौर पर सियासी लीडरशिप को डिवाइड रखने और मुत्तहिद नहीं होने के लिए। अगर उनकी बात नहीं बन सकती किसी वजह से तो उन्होंने उसको उस लीडरशिप में घुस गए जिसको अंग्रेज़ी में कॉप्ट कहते हैं, मतलब उसको अपने तौर पे इस्तेमाल करने लगे। दरअसल उन्नीस सौ सत्रह के बाद फ़लस्तीनियों को तीन तरफा कॉलोनियल सेटलर मूवमेंट का से मुकाबला था। एक तरफ वो बरतानिया से लड़ रहे थे, दूसरी तरफ ज़ायनिस्ट सेटलर कॉलोनियल मूवमेंट से जो बाइबल से इंस्पायर होकर और इंटरनेशनल सपोर्ट के साथ ये अपना एक नेशनल मिशन को फ़लस्तीन में पूरा करने की भरपूर कोशिश कर रहे थे। फ़लस्तीनियों की नाराज़गी और एजिटेशन ने ब्रिटेन बरतानवी हुकूमत को अपनी पॉलिसी चेंज करने पे मजबूर तो ज़रूर किया, but it was too late too little. जहां ज़ायनिस्ट मूवमेंट की फाइनेंशियल, मिलिट्री एंड कानूनी चालों से फ़लस्तीन चालों ने फ़लस्तीनियों की मुश्किलें को मज़ीद से मज़ीद बढ़ाया। रही सही कसर लीग ऑफ नेशंस और ज्यूइश एजेंसी की मिली भगत ने फ़लस्तीनियों की किसी भी रिप्रेजेंटेटिव इंस्टीट्यूशंस और सेल्फ डिटर्मिनेशन को पूरा नहीं होने दिया। बाय टाइम 1948 जब बरतानिया ने फ़लस्तीन पर अपना कब्ज़ा छोड़ा, तब तक इसने अपनी निगरानी में एक इब्तदाई यहूदी नेशन स्टेट का ढांचा खड़ा कर दिया था। It was just matter of time कि उन्नीस सौ अड़तालीस में एक इसराइल का वजूद होता है। दरअसल फ़लस्तीनियों की किस्मत का फ़ैसला 1917 में ही हो चुका था। 1948 में इसराइल का ऐलान तो बस एक रस्म थी।
आज के लिए बस इतना। अगले एपिसोड में आपसे मुलाकात होगी जब हम पील कमीशन के असरात से लेकर नकबा तक की बात करेंगे, यानी 1937 से लेकर 1948 तक। इस वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्त अहबाबों में शेयर कीजिए।